हलो फ्रेंद्स आइम कुशाल तलवार और यूर वाचिंग डिजिटॉप दोस्तों टाटा की H5 X SUV को आप सभी ने ऑटो एक्सपो 2018 में देखा होगा और इस काड़ी को काफी appreciation भी मिलाता हर तरफ से अब ऐसा बताया जा रहा है कि जो गाड़ी है यह next year 2019 में release कर दिया जाएगा इसका जो production version है और यहां हम बात करने वाले हैं कि क्या सब खास हम इस गाड़ी से expect कर सकते हैं और कितनी यह similar होगी अपने उस concept से जो की दिखाया गया था 2018 के इंडिया में हुए auto x4 में तो friends इसकी बहुत सारी खास बातों में एक बहतरीन बात यह भी रहने वाली है कि इसका जो platform होगा इसको जो तयार किया जा रहा है वो land rover discovery के platform पर तयार किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि इसका जो steering gear होगा और floor pan होगा वो आपको discovery से mail ख 441 mm रह सकता है इसके लावा इसका जो weight है वो शायद थोड़ा सा जो बताया था auto x4 में उससे बड़ा हुआ मिल सकता है वहाँ पर 1650 kg इसका बिक बताया गया था और अब बात करते हम इसके look की कि यह concept से कितनी अलग होगी और क्या क्या चीज़े सी concept वाली आपको इसमें मिल बाया जा रहा है कि concept car से जो कि हमें auto x4 में दिखाई गई थी उससे यह काफी अलग नहीं होगी और काफी हर तक यह अपने concept से match खाएगी और इसकी styling काफी bold होगी इसके अंदर आपको slim headlights मिलेंगी high set LED tail lamps होंगे और floating roof जैसी काफी आपको इसके अंदर बहतरीन चीज़े मिले अब बात करें इसके interior की तो interior में आपको इसके अंदर दो option के साथ यह available कराई जाएगी एक होगा five seat वाला option और seven seat वाला वर्जन होगा और इसके अंदर आपको सारे comfort rich features मिलेंगे जैसे कि इसके अंदर आपको armrest मिलने वाला है front में भी और five seater में तो आपको इसमें space की कमी ब पीछे भी और बाकी भी latest feature जैसे कि touch screen infotainment, dual tone dashboard, smart steering जैसे सारे functions आपको इसमें मिलने वाले हैं तो यह सारे चीज़ें इसको एक खासकार बना रही है अब इसके अलावा हम बात करें इसकी pricing और availability तो इसका expected जो price है वो different version के according categorize किया गया है five seat और seven seat वाले options में यह जो launch हो सकती है यह first half में 2019 के launch की जा सकती है और यह compete करेगी Hyundai Krita से और Jeep Compass से seven seat जो है इसकी वो महिंदरा एक्स वी 500 से compete करेगी इसी के अलावा यह इस तरह की गाडियों से compete करने वाली है और इसका expected price जो है five seat वर्जन का वो आप 10 से 16 लाग के बीच मान सकते हैं इसके अलावा seven seat वाला वर् से 19 लाग के बीच आने की पूरी पूरी संभावना है यह थी कुछ खास बाते h5x की इस SUV ने काफी अमेज किया था अपने concept से अपने style से और अब जो हमने आप से details share की हैं जो इसकी details out की गई हैं उनसे तो यही पता लग बारा है कि यह जब 2019 में launch की जाएगी तो फिर एक ब चीज़ें मिलना और जैसक कि हमने बताया कि discovery के एक platform पर डिजाइन की जाएगी तो मतलब यह काफी बहतर perform कर सकती है और इसके अलाव ही अगर आप इस काड़ी के बारे में कुछ जाना चाहते हूं या आप कई कोई राय हो तो वह आप हमसे comment section में share कर सकते हैं have a good day friends thank you